नमस्कार दोस्तों, पैंसठवीं वीडियो spectrum modern history की सीरीज की। देखते हैं यहाँ मैं आपके साथ क्या क्या डिस्कस करने वाला हूँ। Era of moderates 1885 to 1905, important leaders, फिर मॉडर्न अप्रोच। ये किसकी बात हो रही है? Indian National Congress की बात हो रही है। तो Indian National Congress के Important Leaders क्या थी, इनकी शुरुआती Moderate Approach, कैसे इन्होंने इकोनॉमिक क्रिटिसिज्म किया ब्रिटिश इंपीरियलिज्म का, और इनके constitutional reforms and propaganda in legislature, इन सब चीज़ों के बारे में दोस्तों मैं आप इस आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो I hope आपने ये किताब खरीद ली हो, मेरे साथ बैठ के पढ़ रहे हो। वीडियो पर लाइक का बटन जरूर दबाइए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए, एमसीक्यूज वाली वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल पे ज्वाइन का बटन दबा के चैनल के मेंबर बन सकते हैं। साथ साथ आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं और टेलीग्राम का ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिए वीडियो की नोटिफिकेशंस के लिए। सबसे पहले तो बात की जाए important leaders of Indian National Congress. अभी important leaders of Indian National Congress तो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताई थी। यहां पे बात हो रही है Moderates की। देखिए दोस्तों, मैं आपको एक चीज बताता हूं, Indian National Congress में दो फैक्शंस बनेंगे और ये फैक्शंस बहुत क्लियरली उभर के सामने आएंगे 1905 में, जब बंगाल का पार्टीशन होगा। बंगाल के पार्टीशन को पहले जो मैंने इंडियन Modern History की वीडियोस बनाई थी वहां पे कवर किया है, यहाँ पे भी स्पेक्ट्रम हिस्ट्री में कवर होगा। जल्दी ही हम लोग वहां पहुंचने वाले हैं। तेजी से मैं स्पेक्ट्रम के लेक्चर्स रिकॉर्ड कर रहा हूं। तो यहां पे दो जो ग्रुप्स बनते हैं, एक Moderates और एक एक्सट्रीमिस्ट। Moderates जो थे वो अपनी अप्रोच में बहुत सॉफ्ट थे, वो बहुत ज्यादा एग्रेसिव होके अपने अधिकारों को नहीं मांगते थे अंग्रेजी सरकार से। एक्सट्रीमिस्ट थे वो एग्रेसिव होके अपने अधिकारों को मांगते थे अंग्रेजी सरकार से। तो Moderates और एक्सट्रीमिस्ट में एक लाइन में अगर फर्क बताया जाए तो एक्सट्रीमिस्ट बहुत एग्रेसिव थे, उनके जो तरीके थे वो एग्रेसिव थे, और Moderates के तरीके बहुत ज्यादा रिलैक्स्ड, कॉन्स्टिट्यूशनल थे, नियम कानून वाले, चिट्ठियां लिखना, पिटीशन डालना, इस तरीके की चीजें। अभी अगर आप Moderates में Important Leaders की बात करो तो नाम निकल के आते हैं दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, दिनशॉ ई वाचा, वोमेश चंद्र बनर्जी, एस एन सुरेंद्रनाथ बनर्जी। ठीक है, जो 1885 से लेके 1905 तक का टाइम था Indian National Congress का, वहां की कांग्रेस पॉलिसीज को इन मॉडरेट लीडर्स ने डोमिनेट किया। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि 1905 में एक इवेंट होगा जिसका नाम होगा पार्टीशन ऑफ बंगाल, और पार्टीशन ऑफ बंगाल के बाद जो Indian National Congress की जो पॉलिसी है वो थोड़ा सा बदलेगी। बदलेगी क्या, लड़ाई सी होगी Moderates और एक्सट्रीमिस्ट में। Moderates कुछ समय के लिए जीत जाएंगे, एक्सट्रीमिस्ट कुछ समय के लिए दबा दिए जाएंगे, कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी आ जाएगी अंग्रेजों की, वो तब देखेंगे। तो यहां पे बात हो रही Moderates की। ये इंपॉर्टेंट मॉडरेट लीडर्स हैं, लिबरलिज्म के सिद्धांत में ये मानते थे और मॉडरेट पॉलिटिक्स को ये मानते थे। मॉडरेट पॉलिटिक्स मतलब ज्यादा एक्सट्रीमिस्ट नहीं बनना है। एक्सट्रीमिस्ट मतलब हमारा जो मांगने का तरीका है अंग्रेजी सरकार से अधिकार, वो मांगने का तरीका वायलेंट नहीं होगा, वो मांगने का तरीका कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से होगा। तो अप्रोच है इनकी मॉडरेट।
ठीक है, तो जो मॉडरेट पॉलिटिकल एक्टिविटी थी इसमें क्या क्या था कि हम एजिटेशन करेंगे और वो एजिटेशन कॉन्स्टिट्यूशनल होगा, तो हम कॉन्स्टिट्यूशनल एजिटेशन करेंगे। कॉन्स्टिट्यूशनल एजिटेशन हमेशा कन्फाइंस ऑफ लॉ के हिसाब से होता है। तो जो ब्रिटिशर्स द्वारा बनाए गए नियम कानून है उन नियम कानूनों के हिसाब से हम अपनी पॉलिटिकल मांग करेंगे, ठीक है, और धीरे धीरे पॉलिटिकल प्रोग्रेस को लेके आएंगे। इन Moderates का मानना था, और इस थिंकिंग को देख के आपको पता चलेगा कि इनकी थिंकिंग कितनी फ्लॉड है। Moderates ये मानते थे कि देखिए ये जो ब्रिटिशर्स हैं ये इंडियंस का भला चाहते हैं, बस इन ब्रिटिशर्स को इंडियंस की एक्चुअल पोजीशन में बारे में पता नहीं है। ये कौन से ब्रिटिशर्स की बात कर रहे हैं? ये उन ब्रिटिशर्स की बात कर रहे हैं जो इंग्लैंड में रहते हैं। शुरुआत में ईस्ट इंडिया कंपनी थी यहाँ पे, अठारह सौ अट्ठावन के बाद डायरेक्ट ब्रिटिश क्राउन का रूल आ गया, तो ब्रिटिश क्राउन का रूल इंडिया में चल रहा है। लेकिन Moderates का क्या मानना है कि भाई जो ब्रिटिश के एलिट रूलिंग क्लास है, जो ब्रिटिश की जनता है इंग्लैंड में, वो अगर उसको हम ये बता देते हैं कि इंडिया में उनकी सरकार क्या हो रही तो कुछ ना कुछ उनकी तरफ से मदद आएगी, वो हमारी मदद जरूर करेंगे। तो कहीं ना कहीं हमको ब्रिटिश के पब्लिक ओपिनियन को बदलना है और अपने देश के अंदर भी पब्लिक ओपिनियन को बदलना है, ताकि हम भी कुछ डिमांड कर सके अंग्रेजों से अपने नियम कानूनों के लिए, अपने राइट्स के लिए। हालांकि वो डिमांड हम कॉन्स्टिट्यूशनल एजिटेशन के हिसाब से ही करेंगे। अब देखिए, अगर पब्लिक ओपिनियन को बदलना है कंट्री में, ठीक है, तो पब्लिक ओपिनियन को बदलने के लिए और पब्लिक डिमांड को रखने के लिए आप क्या कर सकते हो कॉन्स्टिट्यूशनल एजुकेशन के अंदर, तो आप रेजोल्यूशंस पास कर सकते हो। तो Indian National Congress का सेशन हुआ, वहां पे सारे मेंबर्स ने मिलके रेजोल्यूशन छापे। अभी रेजोल्यूशन पास किया गया कि हम भाई ये चाहते हैं, उसका पब्लिकेशन अखबार में हुआ, वो अखबार अंग्रेज भी पढ़ते हैं, तो इन लोगों को लगा कि नहीं भाई हमने कुछ किया है, अंग्रेजों तक हमारी बात पहुंची। ये पेटिशंस लिखते थे, वो पेटिशंस जो ब्रिटिश गवर्नमेंट इंडिया में काम कर रही थी उसको भी लिखते थे, जो ब्रिटिश रिप्रेजेंटेटिव्स आपके इंग्लैंड में बैठते थे उनको भी लिखते थे। अक्सर कर इनकी मीटिंग्स होती थी, इन मीटिंग्स के मेमोरेंडम सेटअप करते थे, उन मेमोरेंडम को ये इंग्लिश ऑफिसर्स के पास भेजते थे। इनको लगता था कि इंग्लिश ऑफिसर्स इनको पढ़ेंगे तो हमारी बातों को मानेंगे। तो इन सब चीजों को करने के लिए एक टू प्रॉन्ग्ड मेथोडोलॉजी को यहां पे डिप्लॉय करेंगे। टू प्रॉन्ग्ड मेथोडोलॉजी क्या थी? One, create a strong public opinion to arouse consciousness and national spirit and then educate and unite people on common political questions. यानी कि एक स्ट्रांग पब्लिक ओपिनियन बनाई जिससे कॉन्शियसनेस आए, एक नेशनल स्पिरिट निकल के आए, लोगों को हम एजुकेट करें, यूनाइट करें कॉमन पॉलिटिकल क्वेश्चंस पे, ठीक है ना। तो मतलब जो मेन, अब देखिए ये जो कॉमन पॉलिटिकल क्वेश्चंस थे ये उस समय की गरीब जनता को समझ में नहीं आते थे, ये पढ़े लिखे लोगों को समझ में आते थे। और इन पढ़े लिखे, आप सोचिए उस समय पे कितने ही पढ़े लिखे लोग मिडिल क्लास के थे, ज्यादा से ज्यादा पूरी जनता जो इंडिया की थी वो गरीब थी।
तो फर्स्ट ऑफ ऑल इनका जो कॉन्शियसनेस को सुधारने का जो प्रिंसिपल था वो इतना सक्सेसफुल हुआ नहीं, क्योंकि जो बिल्कुल ही लोअर एंड पे मासेस हैं उनको इनकी बातें या तो समझ में नहीं आई या ये उन तक पहुंचा नहीं पाए, क्योंकि ये कहीं ना कहीं शहरों में ऑपरेट करते थे और इंडिया की जो जनता थी वो गांव में रहती थी, विलेजेस में रहती थी। दूसरा इनका तरीका क्या था, persuade the British government and British public opinion to introduce reforms in India on the lines laid out by the nationalist. अब सोचिए, ये ब्रिटिश गवर्नमेंट को समझा रहे हैं, वो ब्रिटिश गवर्नमेंट जिसने अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को इंडिया में बैठा रखा इंडिया को लूटने के लिए, इंडिया से पैसे चूसने के लिए, ये लोग उनके सामने रिक्वेस्ट रखते थे कि भाई आप कुछ करिए। हाँ, कुछ हद तक ब्रिटिश के पब्लिक ओपिनियन को बदल के जरूर इंडियंस के लिए राइट्स मांगते थे, लेकिन उस समय पे तो ब्रिटेन में ही पूरी तरीके से डेमोक्रेसी नहीं आ पाई थी, तो वो हमको क्या देंगे, समझ गए ना। तो ब्रिटिश पब्लिक ओपिनियन को चेंज करने वाला भी जो इनका आइडिया था उस समय पे एटीन नाइनटीज में, वो ज्यादा काम आया नहीं। तो ये प्रेयर के मेथड पे भागते थे, प्रेयर का सिद्धांत, पिटीशन का सिद्धांत, और अगर वो फेल हो जाए तो किस पे आएंगे, तो आएंगे कॉन्स्टिट्यूशनल एजिटेशन पे, ठीक है। तो ये इनके तरीके थे। अभी इन तरीकों को पूरा करने के लिए क्या-क्या किया इन्होंने, तो आप देखोगे कि Indian National Congress की एक ब्रिटिश कमेटी बनाई गई लंदन में। अभी इंग्लैंड में आपको इंग्लिश जनता के ओपिनियन को बदलना है, ब्रिटिश गवर्नमेंट के ओपिनियन को बदलना है, तो भैया लंदन जाके काम करना पड़ेगा। अब इंडिया में कैसे बदलोगे, वो तो लंदन में, तो लंदन जाके काम करना पड़ेगा। तो Indian National Congress की एक ब्रिटिश कमेटी बनाई गई लंदन में, कब, 1889 में। इनकी एक पब्लिकेशन थी जिसका नाम था इंडिया। दादा भाई नौरोजी जी ने अपनी जिंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा और अपनी काफी काफी कमाई इंडिया के केस को ब्रिटिश गवर्नमेंट के सामने रिप्रेजेंट करके कुछ इंप्रूवमेंट पाने की कोशिश करने में निकाली। देखिए नो डाउट दोस्तों, इन Moderates ने भी देश के आजादी के लिए, आजादी तो नहीं बोलना चाहिए, देश के ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए, देश को आगे बढ़ाने के लिए काफी कुछ किया। बस इनके जो तरीके थे वो अलग थे। ये कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से चीजें करने की कोशिश कर रहे थे, बट कहीं ना कहीं वो कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके आसान नहीं थे, मतलब उनके साथ रिजल्ट निकलने मुश्किल थे, क्योंकि जो कॉलोनियलिज्म था ना इंग्लैंड का, वो एक क्रूड कॉलोनियलिज्म था। इंग्लैंड वाले यहाँ लूटने आए थे, तो वो बात जरूर सुनते थे इन Moderates की, बट कहीं ना कहीं उनको ये बात माननी नहीं थी। बट ठीक है, ये लोग तो अपना काम कर रहे थे। फिर भैया 1890 में एक प्लान बनाया दादा भाई नौरोजी जी ने। प्लान ये बनाया गया कि Indian National Congress का एक सेशन कराएंगे लंदन में। ये प्लान बनाया गया था 1890 में, ठीक है ना। तो 1890 में प्लान बनाया गया कि भैया 1892 में लंदन में Indian National Congress का एक सेशन रखा जाएगा, लेकिन 1892 में जो लंदन में सेशन रखने वाला प्लान था वो फेल हो गया, क्योंकि भैया एटीन नाइंटी, 1891 में खुद इंग्लैंड में इलेक्शंस थे।
तो 1890 में प्लान बनाया गया कि 1892 में Indian National Congress का सेशन रखा जाएगा लंदन में। तो जो भैया Indian National Congress के मेंबर्स थे बड़े खुश हो गए, इंग्लैंड जाने को मिलेगा मिलेगा। आज की डेट में हमको, मतलब मैं एक मिडिल क्लास पर्सन हूँ, तो मुझे बोला जाए कि चलो यार इंग्लैंड घूमने चलते हैं तो मैं खुश हो जाऊंगा, ठीक है, हाई क्लास लोगों की बात तो मैं नहीं कर रहा हूँ। तो उस समय पे सोचिए 1890s चल रहा है, इंग्लैंड जाने की बात करने लगे तो लोग कितने खुश हो गए होंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली 1891 में ब्रिटिश इलेक्शंस थे, तो ये जो प्रपोजल था ये पोस्टपोन हो गया और कभी भी रिवाइव नहीं हुआ, ठीक है। फिर भाई मॉडरेट लीडर्स की एक सोच की अगर बात की जाए, ठीक है, तो सोच क्या थी मॉडरेट लीडर्स की कि देखिए कहीं ना कहीं इंडिया के लिए ब्रिटेन के साथ पॉलिटिकल कनेक्शंस बनाने जरूरी हैं। उस समय पे इंडियंस उस लेवल पे नहीं आए थे, ना इंडियन मासेस में इतनी अवेयरनेस थी, ना नेशनलिज्म की भावना इतनी ज्यादा पेनिट्रेट करी थी कि आप एक डायरेक्ट चैलेंज दे सको ब्रिटिश रूल को। ब्रिटिश रूल बहुत ज्यादा कंसोलिडेटेड था, उन्होंने पूरे इंडिया के एडमिनिस्ट्रेशन को एक आयरन हैंड से पकड़ के रखा था, सब उनकी बात सुनते थे, तो उनके रूल को आप चैलेंज तो नहीं कर पाओगे। तो कहीं ना कहीं ये जो Moderates थी इनकी एक अप्रोच थी कि भैया डायरेक्ट चैलेंज करना बेकार है, जो नेशनल रूल है उस नेशनल रूल के हिसाब से जो अपने राइट्स है उनको ज्यादा से ज्यादा मांगने की कोशिश करो और साथ साथ पब्लिक ओपिनियन को बढ़ाने की कोशिश करो। तो ये इनकी अप्रोच थी, ठीक है दोस्तों। अब हम बात करते हैं कि मॉडरेट नेशनलिस्ट के कंट्रीब्यूशन क्या क्या है, और कंट्रीब्यूशन में सबसे पहले आता है ब्रिटिश इंपीरियलिज्म था, जो ब्रिटिश कॉलोनियलिज्म था, जो इंडिया को लूट रहा था, उसके न्यूड चेहरे को इंडियंस के सामने लेके आना, जिसको बोला गया economic criticism of British imperialism. कुछ अर्ली नेशनलिस्ट थे जिसमें दादा भाई नौरोजी थे, आरसी दत्त थे, दिनशॉ वाचा थे। इन्होंने ठीक तरीके से ब्रिटेन का जो रूल था उसकी पॉलिटिकल इकोनॉमी को देखा, ठीक है ना, और फिर इन्होंने एक ड्रेन थ्योरी दी। हालांकि ड्रेन थ्योरी दादा भाई नौरोजी जी की तरफ से आई थी मेन, लेकिन आप देखोगे कि रोमेश चंद्र दत्त जी ने भी एक किताब लिखी और कहीं ना कहीं और भी बहुत से लोग थे जैसे दिनशॉ ई वाचा, इन्होंने अपनी अपनी ड्रेन थ्योरी दी और अपनी अपनी ड्रेन थ्योरी के थ्रू इन्होंने बताया कि कैसे ब्रिटिशर्स अपने राज के थ्रू पैसा निकाल के इंडिया से, इंडिया की दौलत को इंडिया से निकाल के इंग्लैंड भेज रहे हैं और एक सिस्टमैटिक तरीके से देश का एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हैं। कैसे उन्होंने एक basically self sufficient Indian economy, जो कि एक समय पे दुनिया की सबसे बड़ी एक्सपोर्टर थी, उसको एक कॉलोनियल इकोनॉमी में बदल के रख दिया कि एक्सपोर्ट तो उसके बंद हो गए हैं, अब वो अपनी रिक्वायरमेंट को इंपोर्ट करती है कहां से, यूरोप से, इंग्लैंड से। तो पहले ये जो इंडियन इकोनॉमी थी जो दुनिया भर को टेक्सटाइल, हैंडीक्राफ्ट, स्पाइसेस ये सब चीजें प्रोवाइड करती थी, आज की डेट में दुनिया की पहले की होने वाली इतना बड़ा एक्सपोर्टर एक इंपोर्टर बन के रह गया है इंग्लैंड का। ये एक्सपोर्ट क्या करते हैं, मतलब उस समय पे इंडिया एक्सपोर्ट क्या कर रहा था, तो केवल रॉ मटेरियल्स एक्सपोर्ट कर रहे थे, इंडिगो जैसी चीजें हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे थे।
और हम लोग क्या थे? हम लोग थे इंपोर्टर थे फिनिश्ड गुड्स के। और ये जो ब्रिटिश कैपिटल था, ठीक है, कुछ बहुत लिमिटेड टर्म्स में आप देखोगे कि ब्रिटिश कैपिटल इंडिया में आया किसी इंडस्ट्री को सेटअप करने के लिए। ज्यादातर केसेस में चीजें जो इंग्लैंड में बनती थी उनको इंडिया के अंदर इंपोर्ट किया जाता था। इस चीज को आइडेंटिफाई करेंगे ये अर्ली नेशनलिस्ट। ये Moderates एक पब्लिक ओपिनियन को बनाएंगे इंडिया में कि भैया देखिए, इंडिया आज की डेट में जो गरीब है, इंडिया आज की डेट में जो पिछड़ा हुआ है, उसका जो मेजर कारण है, ये मेजर कारण अंग्रेजी शासन है। बट कहीं ना कहीं आप देखोगे इन Moderates ने कभी भी एक वायलेंट रिवॉल्ट की बात नहीं की। इन्होंने जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर था, जो गवर्नेंस का स्ट्रक्चर था, उसमें फ्लॉज को निकाला और उन फ्लॉज को हाईलाइट करके पब्लिक ओपिनियन को मोल्ड करने की कोशिश की। और उस पब्लिक ओपिनियन के दम पे ये लोग अंग्रेजों से कंसेशंस मांगते थे, अंग्रेजी सरकार से कंसेशंस मांगते थे। ये मोडस ऑपरेंडी थी। मोडस ऑपरेंडी मतलब काम करने का तरीका था इन अंग्रेजों का, ठीक है ना। तो आप देखोगे कि जो इंडियन लाइफ की डेप्रीवेशन थी, एक एवरेज इंडियन सिटीजन जिस गरीबी से गुजरता था, उसके लिए इंडियंस ने मांग की कि भैया ये जो इंडिया इकोनॉमिकली सबसर्विएंट है ब्रिटेन के, इसको बंद करो। कहने का मतलब ये है कि हम ये सब चीजें जो इंपोर्ट कर रहे हैं आपके यहाँ से, इसको कहीं ना कहीं खत्म करिए, आप इंडियन एंटरप्राइजेस को बढ़ावा दीजिए। कहीं ना कहीं जो इंडिया के लोग हैं, जो इंडिया के बिजनेस क्लासेस हैं, ठीक है, आप इनको वैल्यू दीजिए, इंडिया के लोगों को सपोर्ट दीजिए कि वो अपने खुद का एंटरप्राइज बना सके, अपने खुद की फैक्ट्रीज बना सके। हम जो प्रोडक्ट्स को कंज्यूम करते हैं इंडिया के अंदर, हम उसको खुद खरीद सकें, ना कि आपके इंग्लैंड से इंपोर्ट करें। क्या कभी ब्रिटेन ये आसानी से होने देगा? ब्रिटेन की तो कॉलोनी थी इंडिया। कॉलोनी को काम क्या होता है? कॉलोनी का काम होता है लूटना। जो कॉलोनियल पावर होती है वो क्या करेगी? लूटेगी। हम गुलाम थे, ब्रिटेन हमें यहाँ लूटने के लिए आए थे और वो लूटने के मेन कॉजेस को ये Moderates आइडेंटिफाई कर रहे थे और उसको कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से सॉल्व करने की कोशिश कर रहे थे, बट उसका कोई कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन था नहीं, क्योंकि जो बेसिक नेचर था अंग्रेजी रूल का वो एक्सप्लॉइटेटिव था। फिर आप देखोगे इसी डिमांड पे जो नेशनलिस्ट थे, जो Moderates थे, उन्होंने बोला कि भैया लैंड रेवेन्यू को कम करिए, ये जो किसानों से आप टैक्स लेते हो लैंड के ऊपर, ये कम करिए, जो आपने नमक के ऊपर टैक्स लगा रखा है इसको बंद करिए, प्लांटेशन लेबर्स में जो आपने गधा मजूरी करा रखी है इंडिया के लोगों से, तो आप छत्तीसगढ़, झारखंड, यूपी, बिहार से पकड़ पकड़ के लोगों को लेके जा रहे हो आसाम के उसमें प्लांटेशन क्रॉप्स में काम करवा रहे हो, टी की जो खेती होती है उसमें काम करवा रहे हो, सोलह-सोलह घंटे आप इनसे काम कराते हो, ठीक से खाना नहीं देते हो, ये सब बंद करिए। जो प्लांटेशन लेबर में आप एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हो ये बंद करो, मॉरिशस जो आप लेके गए इनको वहां पे काम कराते हो वो बंद करो।
फिर आप अपना मिलिट्री एक्सपेंडिचर कम करिए, जो आप अपनी आर्म्ड फोर्सेस के ऊपर पैसा खत्म करते हैं उसको कम करिए, उस पैसा को लोगों की भलाई में लगाइए। फिर मॉडर्न इंडस्ट्री को इनकरेज करिए टैरिफ प्रोटेक्शन के थ्रू। आप सोचो दोस्तों, अंग्रेजों ने हमारे देश को कैसे गुलाम बनाया, जो हमारे एक्सपोर्ट्स थे उसको सिस्टमैटिकली तोड़ा, हमारी जो इकोनॉमी थी सेल्फ डिपेंडेंट इंटरनल इकोनॉमी थी उसको सिस्टमैटिकली तोड़ा अंग्रेजों ने, और हमारी इकोनॉमी को अपने बनाए गए गुड्स के ऊपर डिपेंडेंट बना दिया। और यहां पे ये Moderates क्या बोल रहे हैं कि आपके गुड्स जो इंग्लैंड से इंडिया में इंपोर्ट हो रहे हैं उनके ऊपर आप एक काम करो, इंपोर्ट ड्यूटी लगाओ, ताकि वो यहां महंगे हो जाएंगे, ताकि इंडिया में खुद की इंटरप्राइजेस ग्रो कर सकें। जो मुश्किल से ब्रिटेन ने इंडिया के ट्रेडिशनल हैंडीक्राफ्ट्स को तोड़ दिया, इंडिया की ट्रेडिशनल इंटरनल इकोनॉमी को तोड़ा और अपने आप को डोमिनेट किया, वो उनकी डोमिनेशन को कम करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल एजिटेशन कर रहे हैं मॉडरेट, कि भैया आप जो गुड्स इंडिया में लेके आ रहे हो, जिससे आप पैसा कमा रहे हो, इसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी लगाओ। कभी इंग्लैंड वाले लगाएंगे? इंग्लैंड वालों का तो काम ही यही था, वो लूटने ही तो आए थे, और लूटने के कॉज को आप बंद करने की बात कर रहे हो। तो ऑब्वियस सी बात है, ये Moderates जो कुछ भी बोलते थे अंग्रेजों को करने को, अंग्रेज कभी भी नहीं करते थे। क्यों करेंगे? अगर ये कर देंगे तो वो राज करने का फायदा क्या है? राज करने का तो मतलब लूटना होता है, और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट तरीका था लूटने का। फिर भैया गवर्नमेंट एड मांगते थे लोगों के लिए, तो गवर्नमेंट एड के नाम पे तो वैसे भी कुछ नहीं आता था। एजुकेशन पे बहुत नॉमिनल पैसा खत्म किया, वो भी भैया एजुकेशन थी कि अंग्रेजी की एजुकेशन कराएंगे, इंडियन वर्नाकुलर लैंग्वेजेस में एजुकेशन नहीं कराएंगे, क्योंकि वो तो पिछड़ी हुई लैंग्वेजेस है, तुम तो व्हाइट मैन्स बर्डन हो, हम तुमको यहाँ सिखाने आए हैं, ये तो थ्योरी थी इनकी। फिर आगे चलते हैं। अच्छा, अब दोस्तों देखो, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स की बात की जाए और लेजिस्लेटिव रिफॉर्म्स की बात की जाए, यहां पे अब इन चीजों को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। बहुत डिटेल में आपको समझाऊंगा, आपको कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है, आपके पास लक्ष्मी सॉरी स्पेक्ट्रम में सब कुछ लिखा हुआ है, आप वहां से चीजें पढ़ सकते हो। बस यहाँ पे जो मैं आपको समझा रहा हूं उसको समझिए। प्रोपोगंडा ब्रिटिशर्स का और वो जो कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स के नाम पे जो पपलू दिया अंग्रेजों ने हमको, वो देखेंगे। देखिए, लेजिस्लेटिव काउंसिल्स खुले थे इंडिया में, और इन लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में कुछ हद तक इंडियंस को भी रिप्रेजेंटेशन दी गई, और ये रिप्रेजेंटेशन धीरे धीरे आई। जैसे इंडियन काउंसिल एक्ट आएगा 1861 का, 1861 का, फिर इंडियन काउंसिल एक्ट आएगा अठारह सौ बानवे का, 1892 का। फिर आप देखोगे कि भैया मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स आएंगे 1909, फिर भैया आपके मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स आएंगे 1919। तो ये जो रिफॉर्म्स एक लाइन से आ रहे थे ना, इसमें थोड़ा थोड़ा टॉफी दे रहे थे अंग्रेज हमको, ठीक है ना, कि भैया पहली बार में 50 पैसे वाली कोई गंदी सी लोकल टॉफी दे दी, दूसरी बार में एक्लेयर्स दे दी 1 रुपए वाली, 2 रुपए वाली, तीसरी बार में वेलोडी दे दी 3-4 रुपए वाली, 10वीं बार में चलो एक मंच का चॉकलेट दे दो 10 रुपए का। तो इस तरीके से पपलू बांट रहे थे ये लोग।
ठीक है, तो मतलब एडमिनिस्ट्रेशन के नाम पे, ताकत के नाम पे, लेजिस्लेटिव कैपेसिटी के नाम पे इंडियंस को इन्होंने ज्यादा कुछ दिया नहीं। लेजिस्लेटिव काउंसिल्स की बात की जाए, लेजिस्लेटिव काउंसिल मतलब जहां पे रिप्रेजेंटेटिव्स बैठे हैं लोगों के। अभी लोगों के रिप्रेजेंटेटिव्स क्या थे दोस्तों, वो रिप्रेजेंटेशन किसी डेमोक्रेसी के आधार पे था नहीं, किसी ये इलेक्शंस के तो आधार पे था नहीं। जो अंग्रेजों के फेवरेट होते थे इंडियंस में, उनको ही वो लेजिस्लेचर में बैठा देते थे। तो आप देखोगे इंडियन काउंसिल एक्ट आएगा 1861 का। मैंने आपको इंडियन काउंसिल एक्ट पढ़ा दिया, उसको जाके आप फिर से देख सकते हो। इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 के थ्रू इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाया जाएगा और इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में रिप्रेजेंटेशन दिया जाएगा। अभी इस इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में बहुत सारे इंग्लैंड के मेंबर्स बैठे आके, लेकिन धीरे धीरे आप देखोगे कि इस इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में कुछ इंडियंस को भी मेंबरशिप दी गई। लेकिन एक बात ध्यान रखना दोस्तों, भले ही इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाए गए थे पर चलती गवर्नर की थी, ये बना दिए गए थे नाम पे। तो अठारह से लेके अठारह तक, 1862 से लेके 1892 तक आप देखोगे कि इन लेजिस्लेटिव काउंसिल में, इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में केवल 45 मेंबर्स थे जो कि इंडियंस थे। और ये जो 45 इंडियंस थे ये थे अंग्रेजों के फेवरेट। तो आपको पता था उस समय पे बड़े बड़े जमींदार, बड़े बड़े रजवाड़ों के रिश्तेदार, इनको बना दिया इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल का मेंबर। बोला कि देखो हम तो भारतीयों को रिप्रेजेंटेशन दे रहे हैं, अंग्रेजी सरकार कितना ज्यादा खुशहाल है, वो तो इंडियंस को अपने साथ बैठालता है, इंडियंस को लेजिस्लेचर में रिप्रेजेंटेटिव देता है। किसको दे रहे थे? जो इन्हीं के चमचे थे। ठीक है, तो आप किसी नेशनलिस्ट को दो या किसी गरीब को दो, नहीं तो जो जमींदार किसानों का खून चूस रहा है गांव में, उसी को तुमने इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल का मेंबर बना दिया। तो मतलब क्या? तो ये वेल्दी लैंडेड लॉयलिस्ट इंटरेस्ट के लोग इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर्स बने। हालांकि यहाँ पे कुछ ऐसे मेंबर्स थे जो सच में लोगों के लिए काम कर रहे थे, जैसे कि सर सैयद अहमद खान साहब थे, अभी इनके बारे में मैंने आपको पहले बताया था। ठीक है, तो ये भी बने आपके इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के member. Kristodas Pal, V N Mandlik, K L Nulkar, Rash Behari Ghosh, ये कुछ ऐसी पर्सनालिटी थी जो इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल की मेंबर बनेंगे और सच में लोगों के लिए काम कर रही थी। लेकिन ज्यादातर जो मेंबर्स बनेंगे आपके इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के, वो उतना लोगों के लिए काम करने वाले थे नहीं, उनके अपने खुद के वेस्टेड इंटरेस्ट थे, अंग्रेजों के साथ उनके इंटरेस्ट अलाइन थे, लोगों को लूटना है, पैसा कमाना है, अपनी जिंदगी आराम से जीनी है, काहे का नेशनलिज्म छोड़ो, ये उनकी सोच थी। फिर Indian National Congress के अगर आप काम को दोस्तों एसेस करो कब से लेके कब तक, 1885 से लेके 1892 तक। तो 1885 से लेके 1892 तक अगर Indian National Congress के काम को देखा जाए तो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स किए, और कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स में उन्होंने दो चीजें मांगी। एक तो उन्होंने मांगा एक्सपेंशन ऑफ काउंसिल, तो ये जो इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल थी इसको आप एक्सपेंड करो, इसमें ज्यादा इंडियंस को आप रिप्रेजेंटेशन दो, तो ये तो एक चीज हो गई। दूसरा, आप रिफॉर्म करो, किसका? ऑफ काउंसिल्स। तो रिफॉर्म करो काउंसिल्स का, और रिफॉर्म वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप काउंसिल्स का रिफॉर्म करोगे तो सबसे पहले बात तो आप काउंसिल को ही ज्यादा ताकत दोगे। अभी ये जो इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल बना रखी थी, ये तो नाम की काउंसिल थी, ताकत तो पूरी गवर्नर के पास है, तो नाम के लिए बस आपने एक लेजिस्लेटिव काउंसिल को बैठा दिया, करिए कुछ सकती नहीं। तो इस लेजिस्लेटिव काउंसिल को आप बजट के ऊपर कुछ ताकत दो, कुछ और डिसीजन मेकिंग के ऊपर ताकत दो। तो ताकत कुछ नहीं दी गई थी, बस नाम के लिए इन लेजिस्लेटिव काउंसिल को बना दिया गया था। तो नाम के लिए आपने लेजिस्लेटिव काउंसिल को बनाया और ताकत ताकत उसको कुछ दी नहीं। और नाम की उस लेजिस्लेटिव काउंसिल में भी ज्यादातर आपने मेंबर अंग्रेज रख रखे हैं, इंडियंस बहुत लिमिटेड है, तो काहे का आपने इंडिया को रिप्रेजेंटेशन दिया? ठीक है, तो ये जो अर्ली नेशनलिस्ट थे वो इन सब बातों को समझ रहे थे, और कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म में जो नेशनलिस्टिक और डेमोक्रेटिक सेल्फ गवर्नमेंट का जो रोल था, जो एम था, उसको ये पाने की कोशिश कर रहे थे, और इनको थोड़ी सक्सेस मिली। अभी सक्सेस तो इन्होंने उसको माना ही नहीं। आपका इंडियन काउंसिल एक्ट आएगा 1892 में, और इंडियन काउंसिल एक्ट के थ्रू फिर से कुछ पपलू देंगे अंग्रेज इंडियंस को। तो भैया इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 के थ्रू हुआ क्या? देखिए, जो इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल थी जो कि सेंटर पे काम करती थी, और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल्स जो कि अलग-अलग प्रोविंसेस में काम करती थी, तो बंगाल की प्रोविंस थी, एनडब्ल्यूएफपी प्रोविंस थी, तो अलग-अलग प्रोविंसेस की जो प्रोविंशियल काउंसिल्स थी वहां पे जो मेंबर्स हैं, और इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल है वहां पे जो मेंबर्स हैं, वहां पे मेंबरशिप को बढ़ाया गया, और खासकर नॉन ऑफिशियल मेंबरशिप को बढ़ाया गया। नॉन ऑफिशियल मतलब यहाँ पे जो इंडियन मेंबर्स थे। देखिए, जो लेजिस्लेटिव काउंसिल्स थे दोस्तों, उनमें दो तरीके के मेंबर थे, एक तो ऑफिशियल मेंबर्स, एक थे non official members. Official members मतलब अंग्रेज यूरोपियन, नॉन ऑफिशियल मेंबर्स मतलब इंडियंस। बट वो नॉन ऑफिशियल मेंबर्स जो कि इंडियंस थे, जो कि इन काउंसिल्स में पहुंचते थे, वो भी अंग्रेजों के चाहते ही होते थे, वो कोई गरीबों के रिप्रेजेंटेटिव नहीं होते थे। ठीक है, तो ये बोला गया कि भैया इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 के थ्रू क्या, वो बता रहा हूं मैं आपको। इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 के थ्रू जो गवर्नर जनरल है, उसकी जो आपकी इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल है, उसमें अब 16 नॉन ऑफिशियल्स को कर दिया गया। पहले 10 नॉन ऑफिशियल्स थे, ठीक है, तो अब 16 नॉन ऑफिशियल्स बैठेंगे। फिर जो नॉन ऑफिशियल मेंबर्स हैं इनको नॉमिनेट किया जाएगा बंगाल चैम्बर ऑफ कॉमर्स द्वारा और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल्स द्वारा। तो एक तरीके के रिप्रेजेंटेशन देने की कोशिश की। कुछ लोगों को यूनिवर्सिटीज के द्वारा रिकमेंड किया जाएगा, म्यूनिसिपैलिटीज के द्वारा, जमींदारों के द्वारा, चैम्बर ऑफ कॉमर्स के द्वारा। ये सब उस समय के इन्फ्लुएंशियल ऑर्गेनाइजेशंस थे जिसमें कुछ हद तक इंडियन मेंबरशिप थी। इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 को जाके आप देख लो वीडियो को। फिर इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 के थ्रू क्या बोला गया कि हाँ भाई आप बजट पे डिस्कशन कर सकते हो, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकते हो, लेकिन यहाँ पे कुछ फ्लॉज थे दोस्तों। भले ही आपने नॉन ऑफिशियल मेंबरशिप को बढ़ाया है, लेकिन मेजॉरिटी किसके पास है? ऑफिशियल मेंबर्स के पास है। तो मतलब जो अंग्रेज हैं, जो यूरोपियंस हैं, इन इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में वो ज्यादा हैं, प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में वो ज्यादा हैं, इंडियंस हैं कम, तो पूरा पर्पस डिफीट हो गया। दूसरी चीज आप देखोगे 1909 में जो इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल है वो पूरे साल में केवल 13 बार मिलेगी। तो पूरे साल में अगर इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल केवल 13 दिन के लिए, 13 बार मतलब सॉरी 13 दिन के लिए मिली, 13 बार मैं गलत बोल गया, तो एक साल में सिर्फ 13 दिन के लिए मिली 1909 में ये इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल। और उसमें भी आप देखोगे जो अनऑफिशियल इंडियन मेंबर्स प्रेजेंट थे वो थे 24 में से 5। तो जब मेंबर्स प्रेजेंट भी नहीं है और ये जो काउंसिल्स हैं वो बहुत कम समय के लिए मिल रही हैं, तो कितना ही काम उसमें हो रहा था आप समझ ही सकते हो। उसके बाद जो बजट था, बजट मतलब जो सरकार का खर्चा था, वो सरकार का खर्चा इस इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में इंट्रोड्यूस किया जाएगा। उस पर किसी भी तरीके की वोटिंग नहीं होगी, हाँ आप उस पर डिस्कशन कर सकते हो। तो बजट के किसी प्रोविजन पे अगर आपको अपना व्यू पॉइंट देना है तो आप इंपीरियल लेजिस्लेटिव असेंबली में खड़े होकर अपना व्यू पॉइंट दे सकते हो। हालांकि आप उस व्यू पॉइंट के अगेंस्ट में कोई रेजोल्यूशन, मोशन, अमेंडमेंट कुछ नहीं पास कर सकते हो। आपने जो रिटर्न क्वेश्चन दिया है उसका आंसर भी आपको दिया जाएगा, बट उस आंसर के अगेंस्ट में आप कोई सप्लीमेंट्री क्वेश्चन नहीं पूछ सकते हो। तो ताकत दी गई इनको इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 के थ्रू, बट वो बहुत लिमिटेड ताकत थी और Moderates को वो ताकत समझ में नहीं आई। तो भाई Moderates ने अपनी डिमांड को जारी रखा। Moderates ने बोला कि देखो आप हमको ये जो पपलू दे रहे हो नॉन ऑफिशियल मेजोरिटी का, ये सही नहीं है, ठीक है ना। आप मेजोरिटी रखिए इलेक्टेड इंडियंस की, हमें बजट के ऊपर कंट्रोल दीजिए, हमें ये ताकत दीजिए कि हम बजट पे वोटिंग डाल सकें, हम बजट को अमेंड कर सकें। इन्होंने स्लोगन दिया नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन। आप हमारा खून चूस रहे हो, हमसे टैक्स ले रहे हो, पैसा ले रहे हो और हमको रिप्रेजेंटेशन नहीं दे रहे हो, तो ये कैसे हो सकता है। और धीरे धीरे ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल एजिटेशन का जो स्कोप था इसको बढ़ाया गया। तो आप समझिए दोस्तों, ऐसा नहीं था कि Moderates कुछ कर नहीं रहे थे, Moderates बस एक लिमिट के आगे नहीं जाना चाहते थे। और बाद में आप देखोगे तिलक साहब, लाला लाजपत राय जी, बिपिन चंद्र पाल जी एक लिमिट के आगे जाएंगे। हालांकि एक लिमिट के आगे जाने वाली जो काबिलियत थी उस समय पे इंडियन डेमोक्रेसी की, इंडियन डेमोक्रेसी कह लीजिए इंडिया के लोगों की डेमोक्रेसी तो उस समय पे थी नहीं, तो इंडिया के लोगों की जो ताकत थी वो बहुत लिमिटेड थी। आप देखोगे जो कॉन्स्टिट्यूशनल एजिटेशंस थे इनमें एक मेजर रोल प्ले करेंगे दादा भाई नौरोजी जी, गोपाल कृष्ण गोखले जी, लोकमान्य तिलक जी। बाद में आप देखोगे दादा भाई नौरोजी जी ने 1904 में, गोपाल कृष्ण गोखले जी ने 1905 में, लोकमान्य तिलक जी ने 1906 में सेल्फ गवर्नमेंट की डिमांड की on lines of self governing colonies of Canada and Australia. तो जिस तरीके से कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में उनकी सेल्फ गवर्नेंस कॉलोनीज थी, उस तरीके से इंडिया को भी एक सेल्फ गवर्निंग कॉलोनी बनाई आप, ठीक है ना। गोखले साहब ने और फिरोज शाह मेहता जी ने गवर्नमेंट पॉलिसीज को बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया, तो ये लोग काम कर रहे थे। ओके, लेकिन ये काम में सक्सेसफुल इसलिए नहीं हो पा रहे थे क्योंकि ऑब्वियसली बात है ब्रिटेन इनको कुछ भी देना नहीं चाहता था। तो ये जो बोला गया है ना कि भाई एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने सेफ्टी वॉल्व की थ्योरी बना दी और ठीक है ना, इन इंडियंस को मौका दे दिया कि चलो कुछ पॉलिटिकली तुम भी कर लो। इन Moderates ने, इस Indian National Congress के जो शुरुआती लीडर्स थे ने भाई, इन्होंने उस इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल को जिसको सिर्फ नाम के लिए बना दिया गया था उसमें जान डाल दी। कहीं ना कहीं उस इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के थ्रू जो लोगों की प्रॉब्लम्स थी उसको सामने लेके आए। जो इनडिफरेंट ब्यूरोक्रेसी थी जो कि लोगों की रिक्वायरमेंट की तरफ कोई भी अच्छा भाव रखना, कोई भी इमोशनल फीलिंग रखना कुछ भी नहीं था, उसको सामने पॉइंट आउट किया। गवर्नमेंट की पॉलिसीज को क्रिटिसाइज किया, बेसिक इकोनॉमिक इश्यूज को उठाया, पब्लिक फाइनेंस की बात को सामने लेके आए। कहीं ना कहीं इन्होंने अपनी बातों को सामने रखा, एक पॉलिटिकल बेस यहाँ पे सेटअप हुआ और नेशनल मूवमेंट की आप कह सकते हो कि यहाँ पे शुरुआत सी हो रही थी। एंटी इंपीरियलिस्ट सेंटिमेंट को सोसाइटी के अंदर डिफ्यूज करने में बहुत हद तक ये जो शुरुआती Moderates थे ये सक्सेसफुल थे। बाद में आप देखोगे कि इसमें एक्सट्रीमिस्ट ने भी रोल प्ले किया, ठीक है ना। लेकिन मैं ओवरऑल आपकी कहानी बता रहा हूँ कहां से लेके कहां तक की, 1885 से लेके 1915 1920 तक की, ठीक है। लेकिन भाई एट द सेम टाइम जो बेस था इस मूवमेंट का वो बहुत ज्यादा बड़ा नहीं था, क्योंकि आपको पता है 1885 से लेके 1915 तक की जो सोसाइटी थी, गरीब तबके थे, भूखा नंगा इंसान, उसको क्या पॉलिटिक्स समझ में आएगी, ठीक है। उसको तो बस दो वक्त की रोटी चाहिए, वही उसको नहीं मिल पा रही थी, अंग्रेज उसका खून चूस रहे थे, ठीक है। तो जो मूवमेंट का बेस था उसमें बहुत बड़े लेवल पे लोग जुड़ नहीं पाए, मासेस जुड़ नहीं पाए, खासकर जो गरीब जनता थी वो नहीं जुड़ पाई, जो वुमेन थी वो नहीं जुड़ पाई। क्योंकि यहाँ पे जो अर्ली नेशनलिस्ट थे उन्होंने एक चीज की डिमांड नहीं की और वो थी यूनिवर्सल सफरेज की, demanding the right to vote for all, सबको वोट डालने का अधिकार हो। अगर ये डिमांड शुरू में कर दी जाती तो डेमोक्रेसी की बात होती। हालांकि अर्ली नेशनलिस्ट ने, अर्ली Indian National Congress के लोगों ने इसकी डिमांड इसलिए नहीं की क्योंकि उनको कहीं ना कहीं लगता होगा कि ये चीज़ें प्रैक्टिकल नहीं है और कहीं ना कहीं वो गवर्नमेंट के रिप्रेशन को अवॉइड करना चाहते थे और अपने काम को चालू रखना चाहते थे, इसलिए हो सकता है उन्होंने कोई कैलकुलेटेड डिसीजन लिया हो और इस तरीके की डिमांड्स को न रखा गया हो। Thank you for watching this video friends, I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। प्लीज लाइक और शेयर जरूर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर करें। अपने सोशल मीडिया के थ्रू भी आप वर्ड ऑफ द माउथ से बता सकते हैं, उनको बता सकते हैं कि भाई ये वीडियोस देख लो अच्छी है। So thank you for watching friends, have a great day, good bye.